सुनाओ इरेडा लिमिटेड अब देखिए 184.70 पर क्लोजिंग हुई है और आज इंटरडे में साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली थी। रिकवर थोड़ा सा हुआ है एक परसेंट और साढ़े चार परसेंट की गिरावट के साथ ही क्लोजिंग हुई है इरेडा की। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 147 करोड़ शेयर्स यहाँ पर जो है वो trading के लिए अवेलेबल होने वाले हैं। उससे पहले ही यहाँ पर जो है स्टॉक काफ़ी बड़ा प्रेशर में देखने को मिल रहा है। लेकिन आज सिर्फ इरेडा ही नहीं, अगर आप देखेंगे एनबीसीसी जो है वो भी आज गिरावट में है, चार पाँच परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग हुई है। आईआरएफसी ढाई परसेंट की गिरावट के साथ, डेढ़ दो परसेंट के आसपास इरकॉन में गिरावट है। क्लोजिंग टाइम आप देखेंगे क्लोजिंग हुई है इसमें। और उससे आगे बढ़कर देखें आरवीएनएल, मतलब पूरा पीएसयू पैक जो है वो बहुत बड़ी गिरावट से आज की डेट में जूझ रहा है बिफोर, क्योंकि आज जो है आप देखेंगे 28 तारीख हो गई, अब बचे हैं सिर्फ और सिर्फ तीन दिन और तीन दिन बाद आएगा सीधे सीधे एग्जिट पोल और उसके नेक्स्ट डे यहाँ पर जो है इलेक्शन रिजल्ट। तो ये अब कोई दिन बचे नहीं है, तो यहाँ पर मैनेजमेंट होगी, मैनेजमेंट कर मैनेज, तो यहाँ पर मार्केट में पैसे को मैनेज किया जाएगा। सिंपल सी बात है, कोई खरीद कर रखेगा कोई बेचेगा, तो ये सब चलने वाला है। लेकिन आज पूरा पीएसयू पैक गिरा है, तो आप कह नहीं सकते क्योंकि आज की डेट नहीं है वो लॉक इन एंडिंग की इरेडा के अंदर, और आज के दिन इतनी बड़ी गिरावट है, तो अब आप इसमें कोई डिसाइड नहीं कर सकते हैं इसमें कि ये लॉक इन की वजह से गिरा है या फिर पीएसयू पैक के अंदर जो गिरावट है, एंटायर पीएसयू पैक के अंदर गिरावट है, वो यहाँ पर उसकी वजह से यहाँ पर जो है गिरावट हुई है। और सिंपल सी बात है, एंटायर पीएसयू पैक गिरा है तो कहीं ना कहीं उसका भी प्रेशर था, और ये कुछ लोगों को पता है कि भैया 147 करोड़ शेयर्स अब अवेलेबल होने वाले हैं। उससे पहले आप देखिए कि स्टॉक जो है वो कितने गुना हो गया, ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है छः गुना यहाँ पर पैसा बन चुका है इनके लॉक इन में रहते रहते। तो कोई यहाँ पर जो है हो सकता है बिकवाली करने के लिए आगे बढ़े भी, ये भी पॉसिबिलिटी है, तो शायद उसका भी डर है। लेकिन आज पीएसयू पैक भी गिरा है, तो दोनों का ही यहाँ पर जो है मिक्सअप हो गया है स्टॉक के अंदर, और स्टॉक के अंदर पाँच परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल गई। और यहाँ पर डेट है तीस मई की, यानी कि आज अट्ठाईस और कल का दिन बीच है, तीस मई को 147.8 करोड़ शेयर्स जो हैं वो यहाँ पर trading के लिए अवेलेबल हो जाएंगे, और वो जो भी चाहे वो कर सकते हैं, बेचना चाहे बेच सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए तो 57, 55% का वेटेज है, पता ही फिर 55% का वेटेज रखते हैं, और ये अभी तक लॉक इन में थे, सो दैट ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा 30 मई से पहले थोड़ा सा कोशिश वाली बात है कि ये करेंगे क्या। एक और बात बताऊं कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यहाँ पर जो है ना बहुत बड़ी होल्डिंग रखे हुए हैं इरेडा के अंदर। खैर ठीक है, बट हायर साइड से टूटा, आज भी जो है वो 196 से ही टूटा है। ये वो मैजिकल लेवल जो मैंने आपको बताया था, उस लेवल को आपको ध्यान रखना, जब तक ये क्रॉस नहीं होगा तब तक कोई तेजी की संभावना है ही नहीं। इवन 30 मई से पहले अगर आप देखें तो कोई संभावना है ही नहीं कि शायद ये स्टॉक चले। कल का दिन बीच में पता नहीं कल के दिन क्या होगा, बट सपोर्ट से भी घूमा है, सो डेट कह नहीं सकते। अब ये छः गुना चला है, ये इसकी वैल्यू कितनी है, जो 55% ये जो शेयर्स हैं उसकी वैल्यू कितनी, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ करोड़ और ये किस प्राइस के हिसाब से 196 के भाव के हिसाब से मैं कैलकुलेट करके बता रहा हूँ इन शेयर्स की वैल्यू। तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ करोड़ का वेटेज रखते हैं, तो कोई चाहे भी तब भी ये पूरा माल बेचने मार्केट के अंदर नहीं आ सकता। तो ये तो आप भूल जाइए कि ये अट्ठाईस हज़ार करोड़ की बिकवाली आपके सामने तुरंत होते हुए दिखेगी, बिल हो ही नहीं सकती, सवाल ही पैदा नहीं होता है। वो खुद के पैर पर जो है वो चोट पहुंचाएंगे अगर कोई इतनी बड़ी बिकवाली करने आएगा भी। वैसे भी वो एक चतुर लोग होते हैं, सो दैट वो ऐसा काम नहीं करेंगे। भले ही वो धीरे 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 कुछ कुछ शेयर्स बेचते रहें, उससे ना तो स्टॉक पर कोई बड़ा प्रेशर आएगा और ना ही कोई बहुत बड़ी ऐसी बिकवाली आ जाए कि स्टॉक ढह जाए, प्राइस गिर जाए, क्योंकि उनका लॉक इन में रहते रहते छः गुना पैसा बन चुका है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। मार्केट कैप के लिहाज से देखें तो पचास हज़ार करोड़ के अराउंड का मार्केट कैप है, उसमें से अट्ठाईस हज़ार वैल्यू थोड़ी सी कम कर दीजिए, छब्बीस हज़ार करोड़ मान लीजिए, छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए की करंट भाव के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर ना अभी आपके सामने पाँच परसेंट स्टॉक गिर गया है तो वो वैल्यू भी गिर गई। छब्बीस हज़ार करोड़ का वेटेज ये, ये शेयर्स रखते हैं। सो ये इम्पोर्टेंट है बात। तो ध्यान रखिएगा कि यूनियन बजट ऑफ इंडिया जो कि यहाँ पर जो है इलेक्शन के रिजल्ट के बाद चार जून के बाद होना है, जो इम्पोर्टेंट वाला बजट है, उसमें रिन्यूएबल थीम रहेगी और आपको समझ के रखना है, डरना नहीं है इरेडा के अंदर इस बात को। अगर कोई बाई चांस अपॉर्चुनिटी मिले कल तो आप बुरा मान गए ऐसा लगा, लेकिन ये यूबीएस कह रहा है और जैसा कि मैं आपसे कह रहा हूं कि ये नहीं होने वाला है, ये सात हज़ार निफ्टी नहीं आएगा, आप इसमें निश्चिंत रहिए। हो सकता है अठारह हज़ार देखने को मिले, बहुत ज़्यादा अगर प्रेशर पड़ेगा, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं टूटने वाला। ये बेवकूफ़ वाला मतलब लेवल है, आप ये समझिए। अर्निंग्स 2014 में कुछ और थी, 2024 में कंपनियों की 10 साल बाद अर्निंग्स जो है वो काफ़ी बढ़ चुकी है। अर्निंग के बेसिस पर मार्केट अब अलग हो चुका है। 2014 वाला मार्केट नहीं रहा है, किसी भी देश का नहीं रहेगा। एंड ऑफकोर्स आप यूबीएस के बारे में पूछ रहे थे, आज बनना होता तो वो प्रेशर बन जाता बहुत बुरी तरीके से मार्केट के अंदर, लेकिन नहीं बना, तो वो भी ध्यान रखिए। हालांकि पीएसयू पैक में बन गया, अब वो इसकी वजह से बना, उसका कोई, कोई वो प्रूफ नहीं है, ध्यान रखिए। यूबीएस के बारे में आप पूछ रहे थे, स्विट्जरलैंड की बैंक है, ठीक है ना, इन्वेस्टमेंट बैंक है, मल्टीनेशनल और फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी है UBS, Union Bank of Switzerland पूरा नाम है। एंड लास्ट देखिए यहाँ पर इरेडा के अंदर करना क्या है। ऑलरेडी मैं आपसे कह रहा हूँ कि भैया यहाँ पर जो है आपको ये ट्रेंड लाइन लगा लेनी है वन डे कैंडलस्टिक चार्ट पर, और आपको सब समझ में आया। उसी जगह से यहाँ पर जो है सेलिंग आ रही है, लेकिन आज घूमा कहाँ से, 181 के अराउंड से देख रहे हैं यहाँ पर।
यही सपोर्ट के लेवल जो कि मैंने कल आपको बताया, वहीं से घूमा है, जहाँ से गिरना था वहीं से गिरा है, तो हम एक बीच में चल रहे हैं इरडा। अब ये जिस तरफ भी घूम जाए, या तो ये 181 अगर तोड़ेगा तो तो फिर नीचे डाउन साइड का लेवल ओपन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे में आप P S U S U जो वॉलेटिलिटी होगी वो तो बात की बात है, क्योंकि दो तीन दिन में क्या से क्या हो जाए कुछ पता नहीं। इसको खींचकर ढाई सौ भी कर देंगे और इसको खींचकर 140 भी कर देंगे, तो कोई भरोसा नहीं है ये दो तीन दिन का, कोई भरोसा नहीं। और इस दो तीन दिन में ना हो तो एग्जिट पोल से तो यहाँ पर जो इम्पैक्ट पड़ना ही है, सीधी सी बात। कुछ ना कुछ तो मार्केट में ये बड़ी वाली एक जो, जो अप और डाउन का जो है वो सिनेरियो तो होगा, और वो पीएसयू पर सीधे रिफ्लेक्ट इसलिए करेगा क्योंकि सारा पैसा जो है लोगों का वो पीएसयू की तरफ ज़्यादा यहाँ पर मूव कर रहा है, सो इसीलिए पीएसयू पर ज़्यादा इंपैक्ट पड़े। इवन इरडा यहाँ पर जो है काफ़ी यहाँ पर फोकस में रहा है, तो इरडा पर तो पड़ेगा ही इवेंट का असर हो ना हो, शॉर्ट टर्म में तो सही है ही, ठीक है ना। शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना असर पड़ेगा, उसके बाद सब नॉर्मल हो जाना है। तो ये बात समझिए, बजट तक सब नॉर्मल हो जाना है। एक बार अच्छी खबर आई बजट में वो सब नॉर्मल हो जाए, तो ये बात समझिए। अब ये सबसे बड़ी बात है, ये 30 मई, क्या इसकी वजह से कोई प्रेशर, कुछ लोग तो बेचने के लिए आएगा, ठीक है, ये बात तो आप समझिए। खरीदने के लिए कौन आएगा? कोई नहीं आएगा। छः गुना ऊपर स्टॉक है, उनको देखने को मिल रहा है, उनकी तीस रुपए की स्टॉक की वैल्यू थी, आज उनको कहाँ देखने को मिल रहा है। अब रिटेल भी हो तो ऐसे में बेचने के लिए रिटेल भी आएगा, ये तो फिर भी बड़े लोग होंगे। तो आप इस बात को समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं सेलिंग आ सकती है। अब वो कितनी आएगी नहीं पता, हो सकता है कि आई ना, वो सारा सारा माल जो है वो एब्जॉर्ब हो जाए, रिटेल यहाँ पर ख़रीद ले या कोई आकर यहाँ पर जो है बाई कर ले। तो ये एक सबसे बड़ी बात आ जाती है। तो ये सारी बातें हैं, तो उससे पहले आप तीस मई से पहले कुछ डिसाइड नहीं कर सकते, ये भी ध्यान रखिए। तो लेवल टू लेवल वॉच करिए, 181 अगर टूटता है तो फिर डाउन साइड ओपन होगा, और अगर 196 टूट गया, 197, 198, क्योंकि अब ये और दूर चला गया ट्रेंड लाइन, तो वो अब लेवल और ऊपर की चले गए, 196 नहीं, अब वो 197, 198 की तरफ शिफ्ट हो गया। वो जब टूटेगा तो वो हायर साइड की तरफ मुड़ जाएगा। बस इतना ही सिंपल है, ध्यान रखना है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। यूबीएस की बात का ध्यान ना दीजिए और इस पर ध्यान दीजिए, इससे एक शायद बड़ा इम्पैक्ट पड़े भी और ना भी पड़े, अभी आपको डिसाइड नहीं कर सकते हैं। लेकिन आप शेयर्स trading के लिए अवेलेबल हो जाएंगे, कोई कुछ भी कर सकता है, बस आप ये समझ सकते हैं। अब वो देखेंगे तीस मई को क्या रहता है इरडा के अंदर, बाकी आपके सामने ये सब। तो एक बार बेचने से पहले या खरीदने से पहले अपने ब्रोकर या एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा, अदरवाइज आपकी खुद की स्टडी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप खुद की स्टडी करिएगा। तो आपका कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।